हेलो प्यारे दोस्तों कैसे आप सभी आशा और दोआ करता हूँ जहां भी होंगे स्वस्त होंगे मस्त होंगे तो दोस्तों आज बहुत ही खास एक स्कॉलर्शिप के बारे में आप जानकारी अपने इस वीडियो के माद्यम से में देना चाहता हूँ वे सभी मेरे भाई बंद में आगे जाना चाहरे हैं और आगे कोलेज एजूकेशन में उनको पढ़ाने के लिए वहां पर जो अमूमन हमारे जो भारतिये जो सामजिक वेवस्ता है जो अर्थ वेवस्ता हमारी उसमें अमूमन यह देखा गया है कि इस तरी शिक्षा पर एक तो भोजत ध्यान भी नह बहनें मेरी और वह सभी जो इस तरी यह जो टैंथ और ट्वल्थ बच्चियां जो टैंथ और ट्वल्थ पासाट हो चुकी है और फस्ट यह में जिनका एडमिशन हो चुका है वह अपनी हार एजूकेशन की शिक्षा जो है वो तीस हजार रुपे हर साल चाहे वो एक दो सा पर तीन साल का डिग्री प्रोग्राम हो दो साल का डिग्री प्रोग्राम हो या पांस साल के तक का डिग्री प्रोग्राम हो वहां पे हर साल जो है तीस हजार रुपे प्राप्त कर सकते हैं इसके लिए यह जो कारिकरम रखम है यह कारिकरम आपका है अजीम प्रेंजी स्कॉ और समान शिक्षा का अवसर भी जो है भारते चात्र चात्राओं को मिलना चाहिए इसका मेन उद्देशी यह है और इस स्कॉलर्शिप के प्रोग्राम के माद्यम से है चात्राओं को कोलेज के शिक्षा प्राप्त करने में मदद करते हैं यह अजीम प्रेम जी स्कॉलर्शिप प्रोग्राम आगे क्या है इसकी डिटेल में और अगपन जानते हैं यहां पर जिए देखी इस प्रोग्राम के बारे में आगे और क्या गया गया है प्यात्मिक रूप से उची तक अक्षाओं की तरफ बढ़ते जाते हैं जैसे जैसे विद्याती तो कई तरीके की मुश्किल का सामना हम तो भारतिय समझिक विवस्थाओं को जानते हैं यहां पर जो है सबसे बड़ी जिस तरीके से आज कल का भैबीत करने वाला जो वातावरण है छात्राओं के लिए बच्चियों के लिए उसके लिए उससे भी परिवार कतराते हैं वह आगे क्यों पढ़ाएंगे क्या पढ़ लिए क्या कर लेगी यह जो रूड़ी वादी मान सिकता है दोस्तों उसके विरुद जाके जागरू करने का और एक आर्थिक रूप से संबल प्रदान करने के यह प्रोग्राम है जिससे सामझिक रिती रिवाद से घर संसानों की दूरी की वज़े से या कोई आ प्रोग्राम है इसके लिए आपके पास क्या अब आपके योग्यता क्या होनी चाहिए उसके संबने में यहां पे जो है यह बहुत इंपोर्टेंट है यह ज़रूर आप ध्यान दीजिएगा यह जो वाला पॉइंट है कि यहां पे आपको दोजार चोईस पच्चिस में 2024 का जो सेशन चल रहा है जो जुलाई 2024 से स्टार्ट हुआ और नेक्स्ट 30 जून 2025 तक चलेगा उसमें आवेदन सितंबर 2024 की दूसरे सक्ता से स्विकार किये जाएंगे तो यह जो एकेडमिक यह है जुलाई 2024 से 30 जून 2025 वाला इसमें जो आवेदन हम इस प्रोग्राम के प्रोग्राम के अंतरगत लिया जा रहा है वो सितंबर के दूसरे सप्ता 2024 सितंबर दूसरे सप्ता से यह जो है स्विकार किये जाएंगे इसके लिए क्या ज़रूरी है इसमें आपको 2024 के इसी सत्र में हम उन छात्राओं को सयो करेंगे जिन्होंने सरकारी स्कूल से कक्षा 10 दोनु उत्तिन की है देखिए यहां पर जो में उद्देश है वो है आर्थिक रूप से गरीब तबके को जो है जो अब बच्चियों को पढ़ाने में असमर्थ है उनको प्रोसाहित करना है तो यहां पर अमूमन यह आप जानते हैं कि ऐसे पारिवारी किस्तिती वाले बच निजी स्कुल में पढ़ाने वाले इतने गरीब नहीं होंगे कि वो जो है उनको इस सहुत साहिता की आवशक्ता होगी तो यहां पर दस्वी और बार्वी दोनों उत्तिन की हो और किसी शास के संस्थान या विश्वस ने प्रामानिक निजी कोलेज या विश्विद्याले क कि नियमित डिग्री या डिप्लोमा प्रोग्राम में नियमित चात्रा के रूप में प्रवेश प्राप्त कर लिया हो इसको मैं और एक्स्प्लेइन आपको यहां पर देखिए कि किस तरीके से इसको और अच्छे से एक्स्प्लेइन करने का मैं बताता हूँ आपको यहां प तीन साल हो चार साल हो या पांच साल हो कई डिग्री प्रोग्राम जो है डिप्लोमा प्रोग्राम दो साल के हैं डिग्री प्रोग्राम अमूमन जो है वो तीन साल के हैं चार साल या बीए बीएड या एमकॉम बीएड आप साथ में कर रहे हैं तो पांच साल के डिग्री प्रो किये जा सकें अभी ये योजना जो है पाइलेट प्रोजेक्ट के रूप में ही शुरू की गई है जो जल्दी पूरे देश में आपके चलाई जाएगी अब उन कौन से इसे शेयर हैं किन राज्यू में स्टार्ट किए कि उन पे भी मैं आगे चर्चा करूंगा नेक्स्ट आपन देखते हैं यहाँ पर इसके लिए आवेदन कौन कर सकता है यह सबसे प्रमुक प्रशन यहाँ पर आता है कि यह किन बालीकाओं के लिए है कौन इसके लिए आवेदन कर सकता है तो आप ध्यान दीजियेगा मेरे दोस्तों मद्य प्रदेश या राज्यस्थान एवं उत्तर प्रदेश के चुनिंदा जिलों राची जहरकंड जिले के इटगी विकासकंड की वे सभी छात्रा हैं अब इनमें आपको ध्यान दीजिए सबसे पहले आपने किसी इस्थानी शास के स्कूल से दसवी उत्तीन कर लिए हो पास कर लिए हो बारवी में तेईस चोईस या उससे पहले किसी इस्थानी शास के स्कूल से मतलब बारवी भी आपने नियमित या ओपन उत्तीन की हो ये दो Terms and Conditions आपको फुल्फिल करनी है तीसरी Terms and Conditions क्या है आविदन के समय आप जो है किसी शास के संस्थान या किसी शास के संस्थान या विश्वशने प्रामनिक निजी कॉलेज के अंदर जो है वो विश्वश्वश्द्याले में मानेता प्राप्त इसनातक उपादी या डिप्लोमा प्रोग्राम के पहले वर्ष में नियमित छात्रा के रूप में प्रवेश आपने प्राप्त किया हो तो या आपने 10th पास की हो 12th पास की हो तो regular या open के रुप में government school से, साथ ही साथ आपने किसी government institute या government आपने जो है private college या university के अंदर आपने इसनातक की उपादी या diploma program के पहले वर्ष में जो है नियमित या regular छात्रा के रूप में प्रवेश प्राप्त कर लिया हो, तब ही जाके जो है आप आवेदन कर सकते हैं तो regular होना नेमित छात्रा के रूप में होना जरूरी है गर्मेंट स्कूल से होना जरूरी है, प्राइवेट कॉलेज या इंस्टिटूट हो सकता है, यूनिविसिटी सभी प्राइवेट ही है, तो प्राइवेट यूनिविसिटी में डिप्लोमा या डिग्री प्रोग्राम में आपनी नियमित छात्रा के रूप में प्रवेश प्रा पे जाके मुझसे आप इंडिविज्वली संपर कर सकते हैं मैं मैं हूँ आपका होस्टें दोस्ट असेजन प्रोफेसर मनीश और मैं अब आपके लिए उन जिलों के बारे में बताने जा रहा हूं राजस्थान के और उत्तर प्रदेश के जहां पे ये पाइलेट प्रोजेक् राजस्थान में बाई जिले कौन-कौन से होंगे अजमेर, अलवर, बालोत्रा, बासवाड़ा, बारा, बाडमेर, चितोडगड, दूदू, डूंगरपुर, जैपुर, जैपुर ग्रामीन, जालोर, जालावाड, जोदपुर, केकड़ी, पाली, प्रताबगड, राससमंद सवाई मादोपुर, सिरोही, टॉंक और उधेपुर, ये तो राजस्थान के वेबाई जिले हैं जहां पर प्राजेक्ट, पाइलेट प्राजेक्ट के रूप में योजना संचालित की जा रही है, सितंबर 2020 से उत्तर प्रदेश के 35 जिले लिए गए हैं अमबेटकर नगर, अमेठी, अयोध्या, फेज़ाबाद, आजमगड, बहराइच, बलिया, बलरामपुर, बांदा, बाराबंगी, बस्ती, चंदोली, चित्रकूट, देवरिया, पतहपुर, गाजीपुर, गोंडा, गोरकपुर, जोनपुर, कोशामबी, कुशी नगर, लखनो, महराज गंच, मौव, मिर्जापुर, प्रियाग राज, पूर्व में इलाबाद, बारिश बहुत तेज हो गई है, आशा करतों आपका वाज क्लेर आरी होगी, पताबगड, राइबरेली, संत कबीर नगर, संत रविदास पूरा जो है, पूरी योजना के संबंद में, मैंने आपको वह उत्तर प्रिदेश के पैतिस, राजस्तान के 22 जिले, इन सभी के बारे में बताया, ये बहुत ही, मेरे साब से जो है, एक हमारे यहां पे जो तरीकी के राज देश के अंदर जो जरूरत हैं, बरतमान जरूरत करके वो एक तरीके से हमारे अपने समाज के प्रती जो है, करते वे का निर्वान होगा, और मिलते रहेंगे अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार जेहिंद